हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी इस नई वीडियो में। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Maruti Suzuki की तरफ से आने वाली नई अपकमिंग SUV जिसका नाम होने वाला है ग्रैंड VITARA. तो जी हाँ दोस्तों, ये गाड़ी जो है अब इंडिया में जो है लॉन्च हो सकती है। बहुत ही ज़्यादा कम चांसेस है इस गाड़ी को इंडिया में हम देखें, क्योंकि जो है वो बहुत सालों से जो है वो इंडियन रोड्स पे ये गाड़ी बहुत बार जो है टेस्टिंग करते हुए हमें दिखी है, बट अभी भी जो है वो गाड़ी लॉन्च नहीं हुई है इंडिया में। मुझे तो ऐसा लगता है कि ये गाड़ी जो है सिर्फ जो है इंडिया में बना के बाहर जो है वो एक्सपोर्ट करते हैं ये Maruti Suzuki वाले, इंडिया में इसका कोई प्लान नहीं है। तो let's see कि क्या हम इस गाड़ी में एक्सपेक्ट करने वाले हैं, क्योंकि थोड़े से चांसेस है कि ये गाड़ी जो है वो इंडिया में लॉन्च हो सके। तो let's start this video. तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। तो दोस्तों इस गाड़ी जो जो है वो Paris ऑटो एक्सपो में जो है वो रिवील किया गया था, उसमें जो है आपको बहुत सारे ज़बरदस्त फीचर भी जो है उस समय जो है ऑफर किए गए थे। एंड ये जो है अब तक की या फिर Maruti Suzuki में स्पेशली बोलूँ कि Suzuki की जो है वे सबसे महंगी गाड़ियों में से एक गाड़ी जो है ये ग्रैंड VITARA है। तो ये गाड़ी किसको कम्पीट करेगी? क्रेटा, सेल्टोस, Hyundai Creta, इन गाड़ी को जो है वो गाड़ी कम्पीट करने वाली है। थोड़ा सा प्राइस जो है वो इक्वली होने वाला है, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि ग्रैंड VITARA की प्राइस जो है वो थोड़ी सी ज़्यादा हो, क्योंकि ओवरऑल बात करें तो ये गाड़ी जो है वो क्रेटा और सेल्टोस जो से जो है वो डायमेंशन में जो है वो बड़ी है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम डिज़ाइन से चालू करते हैं। तो फ्रंट में आपको जो है वो Land Rover एक्सपायर एस्पायर जो है वो बोनेट दिखता है। फर्स्ट तो मैं वही देखा हूँ, मुझे जो है वो डायरेक्टली जो है वो Land Rover की याद आ गई। और हाँ दोस्तों, ये इंस्पायर भी है, आप बहुत सारे जो है वो गूगल पे आर्टिकल्स भी पढ़ सकते हो, उसमें भी जो है वही यही लिखा है। तो फ्रंट में आपको जो है वो टू स्लेट chrome grille जो है देखने को मिलने वाली है, एलईडी प्रोजेक्टर रहने वाले हैं, उसमें दो स्लेट रहने वाले हैं, एक जो है वो रिफ्लेक्टर बेस्ड होगा और एक प्रोजेक्टर बेस्ड। डीआरएल जो है आपको bumper में फिक्स देखने को मिलने वाली है, वर्टिकल डीआरएल जो है वो आपको इसमें देखने को मिलने वाली है, एलईडी फॉगलाइट जो है इसमें रहने वाले है और फ्रंट skid प्लेट जो है आपको रहने देखने को मिलने वाली है। और ह्यूमंगस जो है वो रेडिएटर ग्रिल जो है आपको देखने को मिलेगी, उस पर ही आपको जो है वो नंबर प्लेट हाउसिंग जो है देखने को मिलने वाली है फ्रंट से। अगर हम साइड से बात करें तो चार मीटर से ऑफकोर्स बात है ये गाड़ी ज़्यादा लंबी है, और तो और इसका जो है वो व्हील बेस भी ज़्यादा बड़ा है एज़ कंपेयर टू क्रेटा और सेल्टोस। इसके ए बी सी पिलर जो है वो ब्लैकआउट किए गए हैं एंड इस पे आपको रूफ रेल्स भी देखने को मिलने वाली है। ब्लैक क्लैडिंग जो है ओवरऑल गाड़ी के चारों तरफ से आपको देखने को मिलने वाली है, जिससे कि जो है इस गाड़ी को SUV स्टांस ऑफर करती है ये black claddings. Auto folding adjusting आपको ओवर देखने को मिलने वाली है, उसमें भी आपको जो है वो टर्न इंडिकेटर्स जो है वो देखने को मिलने वाले हैं। और इसमें जो है आपको पडल लैम्प्स का ऑप्शन भी देखने को मिलने वाला है। और इसमें आपको जो है वो 18 इंचेस के डायमंड alloy wheels देखने को मिलने वाले हैं और फोर डिस्क ऑप्शन जो है आपको इसमें देखने को मिलने वाला है। अगर हम रियर से बात करें तो रियर जो है इस गाड़ी की बहुत ज़्यादा यूनिकली डिज़ाइन की गई है। इसमें जो है आपको बड़ी बड़ी जो है वो टेल लाइट्स देखने को मिलने वाली है, पूरी रेड आउट टेल लाइट है ये। और रिवर्स लाइट जो है आपको bumper में देखने को मिलने वाली है, जो कि एक यूनिक सी जो है डिज़ाइन लैंग्वेज ये गाड़ी फॉलो करती है। रिफ्लेक्टर्स भी आपको जो है वो bumper पे ब्लेस देखने को मिलेंगे। डुअल टोन जो है आपको bumper देखने को मिलने वाला है। रियर skid plates भी जो है आपको इसमें देखने को मिलने वाली है। सिंगल एग्जॉस्ट मफलर है इसमें, डुअल का आप ना ही सोचे तो बेहतर है। नंबर प्लेट हाउसिंग जो है वो आपको ट्रंक में देखने को मिलने वाली है और कैमरा भी उसके ऊपर जो है आपको देखने को मिलेगा। रियर वाइपर डिफॉगर एंड शार्क फिन एंटीना जो है आपको इसमें देखने को मिलने वाला है। अगर हम ओवरऑल गाड़ी गाड़ी की बात करें तो बाहर से जो है गाड़ी फ्यूचरिस्टिक दिखती है तो अच्छी है एज कंपेयर टू। तो दोस्तों हम इंटीरियर की बात करते हैं, आपको ऑल ब्लैक जो है इसमें इंटीरियर ऑप्शन जो है देखने को मिलने वाला है। जैसा कि आप जो है वो ब्रेजा में देखते हैं कि ऑल ब्लैक इंटीरियर जो है आपको इसमें देखने को मिलने वाले है। इसमें जो है आपको एमआईडी देखने को मिलने वाली है जो जो कि फुली डिजिटल नहीं होने वाली है। राइट में स्पीडोमीटर, लेफ्ट में टैकोमीटर एंड बीच में जो है छोटी सी एमआईडी देखने को मिलने वाली है। उसमें जो है आप trip A, trip B, mileage and other जो है आप इंफॉर्मेशन एक्सेस कर पाओगे गाड़ी से रिलेटेड। dashboard में आपको जो स्क्रीन देखने को मिलने वाली है वो वही देखने वाली है, देखने को मिलेगी आपको, जो कि हाल फिलहाल में आपको ब्रेजा और Swift DZire या फिर Baleno में देखने को मिलती है। सेम स्क्रीन होने वाली है, कुछ ज़्यादा चेंजेस आपको नहीं देखने को मिलने वाली है in terms of size and overall response. एक मुझे बात बहुत अच्छी लगी कि इसका जो है वो एसी जो एसी के वेंट जो है ना बीच में तीन, उसमें जो है वो बीच में जो है आपको क्लॉक दी गई है एनालॉग, जो बहुत ही जो है यूनिक सा टच मुझे ये लगा। और पर्सनली जो है इस डिज़ाइन को मैं टेन आउट ऑफ टेन जो है मार्क्स देना चाहूँगा, क्योंकि बहुत ही अच्छी तरीके से जो है वो इम्प्लीमेंट किया गया है इसमें। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल एसी जो है आपको इसमें देखने को मिलने वाला है। आपको इसमें जो है वो टेरेन मोड्स भी देखने को मिलने वाले हैं, ड्राइविंग मोड्स भी आपको इसमें जो है वो देखने को मिलने वाले हैं। पहली गाड़ी हो गई I think जो मारुति की जो कि ये फीचर जो है ऑफर करेगी अगर लॉन्च होती है इंडिया में तो। नॉर्मल सा हैंड ब्रेक है, बीच में जो है वो आर्मरेस्ट भी आपको इसमें देखने को मिलने वाला है। ओवरऑल टू एयरबैग्स गाड़ी में देखने को मिलने वाले हैं, ज़्यादा एक्सपेक्ट ना करें। लेदर अपहोल्स्ट्री आपको इसमें देखने को मिलने वाली है। और हाँ, फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें जो है आपको पैनोरामिक सनरूफ जो है वो देखने को मिल सकती है अगर Maruti Suzuki ने सोचा तो। इंटरनेशनल मार्केट में जो है इस गाड़ी में जो है आपको सनरूफ देख, देखने को मिलती है, बट इंडिया में जो है वो देखने को मिल सकती है, इस पर जो है वो डाउट है। अगर ऑफर करेगी यार, क्योंकि इतने प्राइस रेंज में जो है आपको सभी गाड़ियाँ जो है ऑफर करती हैं। हाँ, प्राइसिंग की बात करूँ तो 22 लाख के अराउंड इसका टॉप वेरिएंट आपको देखने को मिल सकता है। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हो कि मैं क्यों बोल रहा हूँ कि Maruti Suzuki की वन ऑफ दी एक्सपेंसिव गाड़ियों में से ये गाड़ी रहने वाली है। रियर में आपको फैबुलस जो है वो स्पेस देखने को मिलने वाला है, क्योंकि इस गाड़ी की जो है आपको लेंथ ज़्यादा देखने को मिलने वाली है और ओवरऑल जो है आपको विड्थ भी ज़्यादा देखने को मिलने वाली है। तो इसको कंबाइन करते वक्त हम बोल सकते हैं आपको इसमें जो है वो knee room, head room, shoulder room जो है वो फैबुलस देखने को मिल सकता है। रियर एसी वेंट्स भी आपको इसमें देखने को मिलने वाले हैं। बूट स्पेस भी जो है आपको इसमें अच्छा खासा देखने को मिलने वाला है। आप ऐसा भी कह सकते हो कि ब्रेजा की जो है वो बड़ी बहन ग्रैंड VITARA जो है वो इस इसको जो है आप कह सकते हैं। A B S E B D और जैसे फीचर जो है आपको इसमें देखने को मिलने वाले। Autonomous brake, roll over mitigation, E S P, hill hold assist, traction control, cruise control, lane keep assist and adaptive cruise control, radar based autonomous driving जैसे बहुत सारे फीचर जो है वो आपको इस गाड़ी में इंटरनेशनल मार्केट में देखने को मिलते हैं। But we all know that कि इंडिया में जो है वो नहीं आने वाले, क्योंकि कॉस्ट कटिंग एंड वगैरह सब मिल जोड़ के जो है आपको बेसिक सी गाड़ी जो है फीचर्स हो गए कंपेरेटिवली इसके राइवल्स, बट इतने नहीं होंगे जितने आपको इंटरनेशनल मार्केट में इस गाड़ी में जो है वो देखने को मिलते हैं। अगर हम इंजन की बात करें तो इंजन में 1.5 के फिफ्टीन बी पेट्रोल इंजन देखने को मिलने वाला है, जो कि प्रोड्यूस करता है 103 बी एच पी की पावर एंड 138 न्यूटन मीटर का टॉर्क, और इसको रिट्यून करा जाएगा, इसकी पावर जो है वो बढ़ाई जाएगी। एंड फ्यूचर में डीजल इंजन लॉन्च होता है तो इसमें आपको 1.5 लीटर का जो है इनका डीजल इंजन देखने को मिलने वाला है, जो कि 105 बी एच पी की जो है वो पावर जनरेट करता है एंड 225 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। अगर हम इस गाड़ी की सेफ्टी की बात करें तो इसमें जो है आपको भरपूर जो है आपको सेफ्टी देखने को मिलने वाली है, जैसे कि आपको S-Cross और ब्रेजा में इंडिया में देखने को मिलती है, क्योंकि इन दो गाड़ियों की जो है वो बिल्ड क्वालिटी जो है करंट मारुति की सभी गाड़ियों से बहुत ज़्यादा बेहतर है। ब्रेजा ने जो है वो 4 स्टार रेटिंग जो है वो ग्लोबल एन सी ए में ली है, तो ग्रैंड VITARA भी जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो सेफ मान सकते हो आप, और इसकी ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी जो है वो बेहतर है और आपको इस गाड़ी से जो है वो बिल्ड क्वालिटी के रिगार्ड जो है वो कोई शिकायत नहीं रहने वाली है। दोस्तों ओवरऑल हमने बात करी है तो 14 लाख से शुरू होकर ये गाड़ी 22 लाख के अराउंड जो है वो जाने वाली है। उससे कम हो सकता है और उससे ज़्यादा नहीं हो सकता। 20 लाख तक ये बढ़ेगी और 14 लाख से जो है आपको कम भी पड़ सकती है। तो दोस्तों इस गाड़ी को जो है वो मेरे हिसाब से जो है अब तक लॉन्च होना चाहिए था, बट ये गाड़ी लॉन्च नहीं हुआ है। मुझे ऐसा लगता है कि मुझे ऐसा लगता है कि Maruti Suzuki जो है वो इसको गाड़ी इस गाड़ी को जो है वो इंडिया में लॉन्च नहीं करेगी, क्योंकि इसको जो है वो बहुत सालों से जो है हम टेस्ट करते हुए पा रहे हैं रस्तों पे विदाउट कैमोफ्लेज। एंड मुझे तो नहीं लगता कि मारुति का कोई प्लान है इसको इंडिया में लाने का। अगर ये गाड़ी लॉन्च होती है तो ऐसी कुछ लॉन्च होगी, इस प्राइस प्राइस रेंज में लॉन्च होगी, इस फीचर्स के साथ लॉन्च होगी, ऐसा मैं बताने की कोशिश कर रहा था। अगर ये गाड़ी लॉन्च होती है तो मुझे नहीं लगता कि ज़्यादातर लोग जो है इसकी तरफ अट्रैक्ट होंगे, क्यों जो आपको कॉम्पिटिटर्स देखने को मिलते हैं जो कि बहुत ज़्यादा हाईटेक फीचर जो है ऑफर करते हैं, ये गाड़ी जो है कहीं ना कहीं जो है वो सुजुकी एम्बलम के साथ जो है वो वो फीचर जो है वो मिसिंग कर जाती है। तो इसकी जो है वो आप एक्सपेक्टेशन ना ही करें लॉन्च होने की इंडिया में। अगर होती है तो अच्छी बात है, अगर नहीं होती है तो भाई हमने अज्यूम किया ही था। तो फिर भी आपको जानना है कि ये गाड़ी कब लॉन्च हो सकती है, तो 2023 के आखिर में जो है आपको गाड़ी देख, इंडिया में देखने को मिल सकती है, तो देख सकते हो। और ये भी जो है वो कंफर्म नहीं है, ऐसे ही जो है वो लीक्स और रूमर्स फैलते रहते हैं। कहीं कहीं में 2021 में लिखा है, कहीं कहीं 22 में लिखा है, भाई ऐसा लिखते ही रहते हैं लोग, क्योंकि लोगों को जो है उनको एंगेज कर, करना रहता है। तो इनकी बातों में ना आए और इस गाड़ी को जो है आप एक्सपेक्ट ना ही करें। मुझे ऐसा लगता है कि इसकी नेक्स्ट जनरेशन जब आएगी तब वो जो है इंडिया में लॉन्च कर सकती है Maruti Suzuki. बट अब अब तो ये जनरेशन है, मुझे तो नहीं लगता भाई, हाईली चांसेस है भाई ये गाड़ी इंडिया में नहीं आएगी। तो कैसी लगी वीडियो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करके चैनल को ज़रूर जाना। Thank you friends for watching this video.